Hello guys, welcome back to my channel drama series. Episode seven तक की कहानी आपको पिछले video में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे video सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि फिलिप इलसुल को किस करने की कोशिश करता है कि तभी इलसुल बेहोश हो जाती है। तो फिलिप को पता चलता है कि इलसुल को बहुत तेज बुखार है। तो फिलिप डॉक्टर को बुलाकर इलसुल का इलाज करवाता है। तो डॉक्टर कहते हैं, ज़्यादा चिंता करने वाली बात नहीं है, बस इसकी रात भर देखभाल करनी होगी। तो फिलिप कहता है, ठीक है डॉक्टर, और डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं। तो फिलिप इलसुन की देखभाल करता है। इधर यूना यूनयोंग से मिलने आती है। तो यूनयोंग कहती है, बिल्कुल नहीं बदली, तुम बिल्कुल पहले की तरह हो। कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है। जिस दिन यूनयोंग किडनैप हुई थी उस दिन उससे व्हाइट ड्रेस वाली एक लड़की मिलने आई थी और वो लड़की कोई और नहीं बल्कि यूना थी। तो यूना यूनयोंग को कहती है, एक घोस्ट लव स्टोरी मत करो, अगर तुम ये ड्रामा नहीं करोगी तो इसके बदले मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगी। तो यूनयोंग कहती है, तुम चाहे कुछ भी कर लो, मैं ये ड्रामा करके रहूंगी। और यहीं पर पास्ट की स्टोरी खत्म हो जाती है। तो यूनयोंग कहती है, तुम यहाँ पर क्या करने आई हो, फिर से ड्रामा कैंसिल करवाने आई हो? तो यूना कहती है, बिल्कुल भी नहीं, क्या मैं तुमसे तुम्हारा हालचाल पूछने भी नहीं आ सकती? तुम एक महीने तक किडनैप हुई थी ना, तो मैं तुम्हारा हालचाल पूछने के लिए यहाँ पर आ गई। इधर दोंगचुल यूनयोंग को कॉल करता है, पर यूनयोंग उसका कॉल नहीं उठाती क्योंकि यूना उसके सामने होती है। तो दोंगचुल यूनयोंग को वॉइस मैसेज भेजता है और कहता है, वो इंसान अभी तक जिंदा है और उसने मुझे देख लिया है और पुलिस भी मेरे पीछे पड़ी हुई है, तुम्हें जैसे ही मेरा मैसेज मिले मुझे जल्दी कॉल करना, ठीक है। और दोंगचुल जाके गाड़ी में बैठ जाता है कि तभी उसे सोजंग का भूत दिखता है। तो दोंगचुल जैसे ही सोजंग का भूत देखता है तो वो पूरी तरह डर जाता है, पर वो खुद को संभालता है और वहाँ से चला जाता है। इधर यूना यूनयोंग से पूछती है किसका कॉल था, तो यूनयोंग यूना से झूठ बोलती है कि उसे रिपोर्टर का कॉल आया था और वो उससे उसका इंटरव्यू लेना चाहते हैं। आगे यूना यूनयोंग से बातें निकलवाने की कोशिश करती है कि उसका किडनैप कैसे हुआ और, और सोजंग को किसने मारा। तो यूनयोंग कहती है, उस इंसान ने मुझे एक महीने तक तय खाने में बंद करके रखा था और उसने मेरे सामने ही सोजंग को मारा है। तो यूना ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और यूनयोंग से और सवाल पूछने लगती है। तो यूनयोंग भी कोई कच्ची खिलाड़ी नहीं होती, वो यूना को ऐसे जवाब देती है जिससे बेचारी यूना कंफ्यूज हो जाती है कि यूनयोंग सही भी बोल रही है या गलत। तो यूनयोंग यूना को कहती है, तुम यहाँ पर इसलिए आई हो ना ताकि तुम वो ड्रामा कैंसिल करवा सको। तो यूना कहती है, अब मैं कैंसिल करवाना नहीं चाहती। तो यूनयोंग ये सुनकर हैरान होती है। इधर फिलिप इलसुल को बता देता है कि बचपन में जिस बच्चे को उसने अपना लॉकेट दिया था वो बच्चा कोई और नहीं बल्कि वो है। तो इलसुल कहती है, मुझे ये बात पता है। तो फिलिप कहता है, तुम्हें ये बात कैसे पता? तो इलसुल कहती है, जिस दिन हम पहली बार मिले थे उसी दिन मुझे पता चल गया था कि कोई भी अमीर इंसान लकड़ी का लॉकेट नहीं पहनेगा। वैसे मुझे बहुत खुशी है कि मैंने तुम्हें ये लॉकेट दिया और तुम इस लॉकेट की वजह से बहुत अच्छा कर पाए और मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ कि तुमने बहुत ही अच्छी लाइफ जी। तो फिलिप जैसे ही ये बात सुनता है तो वो अपनी पास्ट की बातें याद करने लगता है। जिस दिन स्कूल में उसने फर्स्ट प्राइज जीता था उस दिन उसकी माँ उसे छोड़कर चली गई थी और वो लोग उसी दिन यूएस चले गए थे। और जिस दिन मुझे बेस्ट न्यू एक्टर का अवार्ड मिला था उस दिन मुझसे मेरे सारे दोस्त रूठ गए थे और वो लोग भी मुझे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। आगे मेरी लाइफ बहुत ही अच्छी होती गई, मैं बहुत ही पॉपुलर हो गया, लेकिन इन सब के चक्कर में मेरे पास से मेरे अपने एक एक करके दूर हो गए।
पर ये बात फिलिप इल्सुन को नहीं बताता। आगे इल्सुन सो जाती है तो फिलिप इल्सुन को कहता है, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ फिर से बर्बाद हो जाए, इसलिए मैं तुमसे बहुत दूर चला जाऊंगा। और ये कहकर फिलिप वहाँ से चला जाता है। आगे फिलिप घर में होता है तो उसे फिर से वही व्हाइट ड्रेस वाली लड़की दिखती है। तो फिलिप को लगता है कि वो रायोन का भूत है। तो फिलिप उसे देखकर पूरी तरह डर जाता है। अगले दिन फिलिप ली सेंग से मिलने जाता है और उससे पूछता है, क्या तुम्हारे घर में कभी किसी की मौत हुई थी, क्योंकि तुम्हारे घर में कोई भूत है। तो ली सेंग ये सुनकर हैरान होता है और फिलिप को डराने के लिए और उससे बदला लेने के लिए उसे भूत की स्टोरी सुनाने लगता है। तो बेचारा भूत की स्टोरी सुनकर डर जाता है। आगे फिलिप ली सेंग को कहता है, तुम्हें इल्सुल को इस ड्रामे में वापस ले लेना चाहिए, क्योंकि तुम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि इल्सुल क्या करेगी क्या नहीं। तुम ये इल्सुल पर ही छोड़ दो कि वो अपनी लाइफ में क्या करना चाहती है क्या नहीं। और इल्सुल के लिए ये ड्रामा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ उससे उसका हक मत छीनो। तो ली सेंग फिर भी इल्सुल को ड्रामा में लेने से मना कर देता है। तो फिलिप कहता है, तुम मेरी वजह से इल्सुल को इस ड्रामा में नहीं ले रहे हो ना, अगर मैं इल्सुल से दूरी बनाकर रखूंगा क्या तब तुम इल्सुल को इस ड्रामा में वापस ले लोगे? तो ली सेंग कहता है, अगर तुम इल्सुल से दूरी बनाकर रखोगे तो मैं इल्सुल को इस ड्रामा में वापस ले लूंगा। तो फिलिप ली सेंग को प्रॉमिस करता है और कहता है, ठीक है मैं इल्सुल से दूरी बनाकर रखूंगा, लेकिन प्लीज उसके सपनों को उससे मत छीनो। इधर दोंगचुल को हर जगह सोजंग की आत्मा दिखती है तो वो सोजंग की आत्मा को देखकर पूरी तरह पगला जाता है और पागलों की तरह करता है। आगे फिलिप न्यूज में एक लड़की के बारे में सुनता है कि उसने एक बच्चे को बचाने के लिए अपनी जान दे दी। तो फिलिप ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और उसे लगता है कि कहीं ये लड़की इल्सुल तो नहीं है। तो फिलिप इल्सुल के घर जाता है और उसे बाहर से ही देखता है। तो वो देखता है कि इल्सुल घर में डांस कर रही है। तो फिलिप इल्सुल को बाहर से ही देखकर बहुत खुश होता है। तो कांगते कहता है, क्या तुम घर के अंदर नहीं जाओगे? तो फिलिप कहता है, मैं इसे बाहर से ही देखकर खुश हूँ। और फिलिप वहाँ से अपने घर वापस आ जाता है। आगे फिलिप घर आता है तो वो देखता है कि इल्सुल उसके घर में है। तो फिलिप इल्सुल को देखकर शॉक्ड हो जाता है और कहता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो इल्सुल कहती है, तुमने ही तो ये शर्त रखी थी कि मैं तुम्हारे घर पर रहकर राइटिंग लिखूं, तो मैं वही कर रही हूँ, तुम्हारे घर पर रहकर ड्रामा लिख रही हूँ। तो फिलिप कहता है, अगर तुम यहाँ पर हो तो तुम्हारे घर पर कौन है? तो इल्सुल कहती है, मेरे घर पर शायद मेरी दोस्त होगी, मैंने उसे चूल्हा बंद करने को कहा था, शायद तुमने उसे ही देखा होगा। तो फिलिप इल्सुल को कहता है, तुम यहाँ पर नहीं रह सकती, तुम्हें यहाँ से जाना होगा। तो इल्सुल को समझ में नहीं आता आखिरकार फिलिप को हो क्या गया है, वो उसे अपने घर से बाहर क्यों निकालना चाहता है। तो इल्सुल कहती है, मैं नहीं जाऊंगी, मैं यहीं पर रहूंगी। तो फिलिप कहता है, अगर तुम मेरे साथ रही तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्सुल जाने से मना कर देती है। तो फिलिप उसे जबरदस्ती घर से बाहर निकालने लगता है कि तभी यंग मान फिलिप को बताता है कि ली सेंग उससे मिलने आया है। तो फिलिप जैसे ही ली सेंग का नाम सुनता है तो बेचारे के तो तोते ही उड़ जाते हैं, क्योंकि उसने ली सेंग को प्रॉमिस किया था कि अगर वो इल्सुल को ड्रामा में वापस ले लेगा तो वो इल्सुल से दूरी बनाकर रखेगा। तो फिलिप इल्सुल को छुपने को कहता है। तो इल्सुल कहती है, मैं क्यों छुपूं? तो फिलिप कहता है, प्लीज भगवान के लिए छुप जाओ, अगर ली सेंग ने तुम्हें यहाँ पर देख लिया तो बहुत बड़ा बवाल हो जाएगा। तो इल्सुल छुपने से मना कर देती है और कहती है, अगर मैं छुप जाऊंगी तो क्या तुम मुझे यहाँ पर रहने दोगे? तो बेचारा फिलिप ऐसी कंडीशन में फंसा होता है कि ना वो घर का होता है और ना ही घाट का। तो फिलिप को मजबूरन इलसुल से प्रॉमिस करना पड़ता है कि वो इस घर में काम कर सकती है, लेकिन इस बारे में ली सेंग को पता ना चले और किसी को भी ये बात पता ना चले कि तुम मेरे साथ काम करती हो। तो इलसुल कहती है ठीक है। आगे फिलिप ली सेंग का बहुत ही अच्छे से स्वागत करता है। तो ली सेंग को समझ में नहीं आता आखिरकार फिलिप के दिमाग में चल क्या रहा है, वो उसका इतने अच्छे से स्वागत क्यों कर रहा है। तो ली सेंग कहता है मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी कि तुम मेरा इतने अच्छे से वेलकम करोगे। तो फिलिप कहता है तुम मुझे जानते ही कितना हो, मैं हर किसी का ऐसे ही वेलकम करता हूँ। आगे फिलिप ली सेंग को घर से भगाने की कोशिश करता है, पर ली सेंग घर से जाने का नाम ही नहीं लेता। तो फिलिप ली सेंग से पूछता है तुम यहाँ पर क्या करने आए हो? तो ली सेंग कहता है तुमने ही तो कहा था कि तुम एक महीने में ये घर खाली करने वाले हो, इसलिए मैं तुमसे पूछने आया हूँ कि तुम ये घर कब खाली करोगे। तो फिलिप कहता है मैं ये घर खाली नहीं करूँगा, क्यों ना तुम मुझे ये घर बेच दो। तो ली सेंग कहता है ये काम मैं नहीं कर सकता, ये घर मैं किसी को भी नहीं बेच सकता, तुम्हारे जाने के बाद मैं यहाँ खुद रहूँगा क्योंकि ये घर मेरे लिए बहुत ही कीमती है, यहाँ से मेरी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई है और ये घर मेरे लिए बहुत ही स्पेशल है, इसलिए जल्दी से अपना बोरिया बिस्तर बांधो और यहाँ से दफा हो जाओ। तो फिलिप ली सेंग की बातें सुन लेता है और उसे स्माइल के साथ विदा कर देता है। आगे इलसुल ड्रामा का अगला पार्ट लिख रही होती है, पर उसके दिमाग में कोई आइडिया ही नहीं आ रहा होता है और ना ही उसे वो आवाजें सुनाई दे रही होती है जो उसे उसके घर पर सुनाई देती थी। तो इलसुल ये सब देखकर थोड़ा सरप्राइज होती है कि तभी उसकी नजर टाइपराइटर पर पड़ती है। तो इलसुल उस टाइपराइटर को चलाने लगती है कि तभी उधर से फिलिप भी टाइपराइटर की आवाज सुनकर इलसुल के कमरे में आता है और कहता है तुम ये क्या कर रही हो, तुम्हें टाइपराइटर चलाना आता है? तो इलसुल कहती है नहीं, लेकिन मैं जल्दी सीख जाऊंगी। इस पर ड्रामा लिखना कितना अच्छा होता है, है ना, लेकिन मुझे चलाना आता ही नहीं, लेकिन मैं बहुत जल्द सीख जाऊंगी। तो फिलिप कहता है साइड हटो, मैं तुम्हारी हेल्प कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये चलाना आता है। आगे इलसुल फिलिप को अपने ड्रामा का स्टोरी बताती है और फिलिप उस स्टोरी को टाइपराइटर द्वारा लिखता है और दोनों काम करते करते वहीं पर सो जाते हैं। इधर दोंगचुल सोजंग के भूत से पूरी तरह परेशान होता है क्योंकि सोजंग उसका पीछा ही नहीं छोड़ती। तो दोंगचुल फिलिप को कॉल करता है और कहता है प्लीज मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है और वो लड़की मुझे अपने साथ ले जा रही है और वो मुझे मार कर ही छोड़ेगी। तो फिलिप दोंगचुल से तुम कहाँ हो, मुझे बताओ, मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास, हम लोग बैठकर बातें कर लेते हैं। तो दोंगचुल फिलिप की बातों का जवाब नहीं देता और कॉल कट कर देता है। तो फिलिप को दोंगचुल की फिक्र होने लगती है। इधर यूनियन को जब पता चलता है कि पूरी दुनिया ये जानती है कि एक घोस्ट लव स्टोरी इलसुन ने लिखी है, तो वो ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और वो डिसाइड कर लेती है कि वो अपने फ्रेम को इतनी आसानी से जाने नहीं देगी। आगे यून योंग रिपोर्टर्स को अपना इंटरव्यू देती है और कहती है एक घोस्ट लव स्टोरी की असली राइटर मैं हूँ, ना कि कोई और। तो वो रिपोर्टर पूछती है आपको इस ड्रामा को लिखने का आइडिया कहाँ से आया, क्या आप हमें बता सकती हैं? तो यून योंग पूरी दुनिया के सामने झूठ कहती है और कहती है इस ड्रामा को लिखने से पहले मैं दोंगचुल से मिलने गई थी, तो दोंगचुल ने मेरे सामने ही कहा था कि वो फिलिप को मार डालेगा क्योंकि फिलिप ने उससे उसकी सारी खुशियां छीन ली, क्योंकि फिलिप ने जिस ड्रामा से इस इंडस्ट्री में कदम रखा था वो ड्रामा दोंगचुल का था और फ्लिप की वजह से ही उसके पैरों में चोट लगी थी, जिस वजह से वो ड्रामा उससे छिन गया और वो ड्रामा जाकर फिलिप को मिल गया। और उसके बाद से पूरी दुनिया फिलिप को ही जानने लगी और दोंगचुल को सब भूल गए और इसी वजह से उन लोगों का बैंड भी बंद हो गया, जिस वजह से वो पांच दोस्त अलग हो गए और सब अपने अपनी लाइफ में मशहूर हो गए। और दोंगचुल का फिलिप से बदला लेने का बस यही कारण नहीं था, फिलिप ने उसके साथ उससे भी बुरा किया था। फिलिप ने दोंगचुल से उसकी गर्लफ्रेंड रायोन को चुराया था और फिलिप ने उसके मंगेतर रायोन की जान भी ली है, जिस वजह से दोंगचुल उसे मारना चाहता है। और मुझे यहीं से एक घोस्ट लव स्टोरी ड्रामा की प्रेरणा मिली। ये ड्रामा मेरा है, मैंने इसे खुद लिखा है, ना कि किसी और ने। अगर कोई और इस ड्रामा पर अपना दावा करता है कि ये ड्रामा उसने लिखा है तो वो इंसान झूठ बोल रहा है। वेल, यहाँ यूनयोंग रिपोर्टर के सामने इल्सुन और फिलिप के इमेज की धज्जियां उड़ा देती है। जब इल्सुल ये न्यूज देखती है तो वो पूरी तरह पगला जाती है। तो यंगमान कहता है ये कितना झूठ बोल रही है, फिलिप ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, रायोन दोंगचुल की गर्लफ्रेंड नहीं थी, वो तो फिलिप की गर्लफ्रेंड थी और ये बात सबको पता थी, बस ये बात दुनिया वालों को नहीं पता थी। ये यूनयोंग तो फिलिप पर झूठा इल्जाम लगा रही है। तो इल्सुल कहती है मैं यूनयोंग को नहीं छोड़ूंगी, इसने आठ साल पहले भी मेरी लाइफ बर्बाद की थी और इस बार मैं इसे नहीं करने दूंगी, मैं किसी भी कीमत पर यह साबित करके रहूंगी कि ये ड्रामा मेरा है। कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है कि यूनयोंग ने आठ साल पहले इल्सुल की स्क्रिप्ट को कैसे चुराया था। आठ साल पहले वो दोनों एक ही रूम में रहते थे और इल्सुल और यूनयोंग दोनों ही ड्रामा लिख रहे होते हैं, पर इल्सुल ड्रामा अच्छा लिख रही होती है क्योंकि उसके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज होते हैं, पर यूनयोंग के दिमाग में एक भी आइडियाज नहीं होते और वो इल्सुल के ड्रामास को देखकर हमेशा उससे जला करती थी। कि तभी उस बिल्डिंग में आग लग जाती है तो दोनों उस आग से बाहर निकलते हैं। तो इल्सुल अपना स्क्रिप्ट यूनयोंग को दे देती है क्योंकि उसे अपनी माँ को बचाना होता है और कहती है मैं अपनी माँ को बचा कर आती हूँ, तब तक तुम इस स्क्रिप्ट का ख्याल रखना, ठीक है। और ये कहकर इल्सुल उस अपार्टमेंट में वापस चली जाती है। तो यूनयोंग इसी मौके का फायदा उठाकर उस स्क्रिप्ट को अपने नाम कर लेती है, क्योंकि जिस डायरेक्टर को इल्सुल वो स्क्रिप्ट देने वाली होती है उस डायरेक्टर ने ना ही इल्सुल को कभी देखा होता है और ना ही उसे उसका नाम पता होता है, क्योंकि इल्सुल उस डायरेक्टर से सिर्फ मेल से ही बात किया करती थी। और यूनयोंग इसी मौके का फायदा उठाकर उस स्क्रिप्ट को अपने नाम कर लेती है और डायरेक्टर से इल्सुल के जगह पर मिलती है और उन्हें ये बताती है कि उसने ये ड्रामा लिखा है। और यहीं पर पास्ट की स्टोरी खत्म होती है। आगे पूरी दुनिया फिलिप के बारे में बातें बनाने लगती है। तो रिपोर्टर फिलिप के कुछ दोस्तों से मिलने जाती है और उससे पूछती है क्या ये बात सच है, रायोन दोंगचुल की गर्लफ्रेंड है? तो उसके दोस्त कहते हैं ये बात बिल्कुल सच नहीं है क्योंकि फिलिप रायोन की गर्लफ्रेंड थी और ये बात दोंगचुल, रायोन और फिलिप के बीच ही थी क्योंकि उन तीनों ने ये बात किसी को भी नहीं बताई थी। तो फिलिप का एक दोस्त फिलिप के सपोर्ट में गवाही देता है और दूसरा दोस्त उसके खिलाफ। इधर फिलिप डिटेक्टिव को बुलवाकर उसी जगह पर दोंगचुल की छानबीन करवाता है, पर उन लोगों को दोंगचुल कहीं पर भी नहीं मिलता, लेकिन फिर भी वो लोग अपनी जांच पड़ताल जारी रखते हैं। आगे फिलिप को लगता है कि दोंगचुल के साथ जो भी हुआ वो सब उसकी वजह से है, क्योंकि उसके पास जितने भी अपने थे सब उसकी वजह से उससे दूर हो गए और उनके साथ हमेशा ही बुरा हुआ सिर्फ उसकी वजह से। और फिलिप इल्सुन के बारे में भी सोचने लगता है कि इल्सुन जब भी उसके साथ होती है उसे हमेशा चोट ही लगती रहती है और हमेशा उसकी जान को खतरा ही होता है।
तो फिलिप अपने आप को इन सब का जिम्मेदार मानता है और सैड रहता है कि तभी वहाँ पर इल्सुल आती है। तो फिलिप कहता है, तुम यहाँ पर कैसे आ गई? तुम्हें किसने बताया कि मैं यहाँ पर हूँ? तो इल्सुल कहती है, यंगमान ने, उसने तुम्हारे लोकेशन को ट्रैक किया और मैं यहाँ पर आ गई। तो फिलिप इल्सुल को उससे दूर रहने को कहता है और कहता है, प्लीज मेरे करीब मत आओ, अगर तुम मेरे करीब आई तो तुम्हारे साथ भी वही होगा जो मेरे दोस्तों और मेरे अपनों के साथ हुआ, इसलिए मुझसे दूर चली जाओ, इतनी दूर चली जाओ कि जहाँ मैं तुम्हें देख ना पाऊँ। तो इल्सुल कहती है, मैं तुमसे दूर क्यों जाऊँ और किसने कहा कि तुम अनलक्की हो? तुम्हें पता है मैं जब भी तुम्हारे साथ रहती हूँ तो अपने आप को सुरक्षित पाती हूँ और जब भी मुझे चोट लगती है तो तुम हमेशा मेरे साथ रहते हो, इसलिए तुम मेरे लिए अनलक्की नहीं बल्कि लकी हो। और जब से मेरी लाइफ में आए हो मेरे साथ सब कुछ अच्छा ही हो रहा है, तो मैं तुमसे दूर क्यों जाऊँ? तो फिलिप कहता है, मैंने तुम्हें तुम्हारा लॉकेट वापस कर दिया है, अब तुम्हारी बारी, अब तुम अपनी लाइफ अच्छे से जियो, मैंने अपनी लाइफ बहुत अच्छे से जी ली है, अब तुम्हारी बारी है, इसलिए मुझसे दूर चली जाओ। तो इल्सुल कहती है, तुम इस लॉकेट के बारे में बात कर रहे हो ना? और इल्सुल उस लॉकेट को पानी में फेंक देती है। तो फिलिप कहता है, तुमने ये क्या किया? तुम्हें पता है ये लॉकेट कितना कीमती था, अब तुम्हारे साथ हमेशा बुरा ही होता रहेगा। तो इल्सुल कहती है, ये सब अंधविश्वास है, किसी के साथ भी बुरा अच्छा नहीं होता, वो आपके भाग्य पर डिपेंड करता है कि आपके साथ क्या होगा क्या नहीं, इसलिए तुम बेकार की बातें करना बंद करो और सब कुछ ऊपर वाले पर छोड़ दो। अगर उन्हें हमारे साथ अच्छा करना होगा तो वो हमारे साथ अच्छा करेंगे और अगर उन्हें हमारे साथ बुरा करना होगा तो वो हमारे साथ बुरा करेंगे, इसलिए आज के बाद तुम मुझसे इस तरह की बातें नहीं करोगे। तो फिलिप कहता है, ठीक है, अगर तुम ऐसा चाहती हो तो ठीक है, लेकिन तुम्हें एक प्रॉमिस करना होगा, अगर मेरी वजह से तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा होता है तो तुम मुझसे इतनी दूर चली जाओगी जहाँ से मैं तुम्हें ढूंढ ना पाऊँ। अगर तुम मुझे ये प्रॉमिस करती हो तब भी मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। तो इल्सुल फिलिप को प्रॉमिस कर देती है और कहती है, अगर बातें हो गई हो तो चलो खाना खाने चलते हैं, मुझे बहुत भूख लगी है और तुम्हें पता है मैं एक ऐसा रेस्टोरेंट जानती हूँ जहाँ पर बहुत ही अच्छा खाना मिलता है। आगे इल्सुल फिलिप को उस रेस्टोरेंट लेकर जाती है तो वो रेस्टोरेंट बंद रहता है। आगे इल्सुल फिलिप को जितने भी रेस्टोरेंट लेकर जाती है वो सारे रेस्टोरेंट बंद रहते हैं। तो बेचारे का बैड लक यहीं से स्टार्ट हो जाता है। तो फिलिप इल्सुल को एक रेस्टोरेंट लेकर जाता है तो इल्सुल वहाँ का खाना देखकर बहुत खुश होती है और वो खाने ही वाली होती है कि तभी वो खाना बर्बाद हो जाता है और बेचारे का बैड लक फिर से स्टार्ट हो जाता है। तो बेचारी सैड हो जाती है। आगे इल्सुन पोटी पर पैर रख देती है तो बेचारी का पूरा कपड़ा खराब हो जाता है। तो फिलिप इल्सुन को अपना कोट पहना देता है और कहता है अब ठीक है। तो इल्सुन कहती है लेकिन फिर भी मुझे भूख लगी है और मेरा बैड लक ऐसा है कि मुझे आज कहीं भी खाना नहीं मिल रहा। तो फिलिप उसे सैड नहीं देख पाता और कहता है चलो मैं तुम्हारे लिए खाना बनाता हूँ। आगे फिलिप इल्सुन को खाना बनाकर खिलाता है तो बेचारी खाना खाकर बहुत खुश होती है। आगे फिलिप को इल्सुन से धीरे धीरे प्यार होने लगता है। आगे फिलिप उनके घर जाता है और इल्सुन को कहता है जाओ तुम कपड़े चेंज कर लो, मैं तब तक हाथ धोकर आता हूँ। तो फिलिप जैसे ही बाथरूम में हाथ धोने जाता है तो वहाँ पर वो एक औरत को देखकर पूरी तरह डर जाता है और वो चिल्लाकर बाहर आता है कि तभी वहाँ पर इल्सुल भी आ जाती है और उस औरत को देखकर कहती है माँ आप वापस कब आई? तो फिलिप ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और कहता है ये तुम्हारी माँ है। आगे फिलिप अपने घर जा रहा होता है तो इल्सुल उसे रोक कर उसे उसका कोट देती है और वहाँ से जाने लगती है। तो फिलिप कहता है क्या तुम मुझे नहीं बताओगी अपनी माँ के बारे में?
तो इल्सुन कहती है, इसमें बताने वाली क्या बात है? तो फिलिप कहता है, तुम्हारी माँ तो मर चुकी है ना, तो फिर ये कौन सी माँ है? तो इल्सुन कहती है, तुम्हें ये बात कैसे पता? तो फिलिप कहता है, मैंने उस दिन तुम्हें कब्र पर देखा था, तो मुझे बताओ ये कौन सी माँ है? तो इल्सुन फिलिप को इस बारे में कुछ भी नहीं बताती। तो फिलिप को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है, मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाता, लेकिन तुम मुझसे हमेशा कुछ ना कुछ छुपाती ही रहती हो। और फिलिप इल्सुन से गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। तो इल्सुन को भी फिलिप के लिए बहुत बुरा लगता है कि उसने उसे पूरी बात नहीं बताई। आगे इल्सुन अपनी माँ के साथ टाइम स्पेंड करती है। तो इल्सुन अपनी माँ से पूछती है, आपके बच्चे कैसे हैं, वो ठीक है ना? तो इल्सुन की माँ कहती है, वो लोग ठीक हैं, लेकिन तुम बताओ तुमने मुझे कॉल क्यों नहीं किया? तो इल्सुन कहती है, मैं बहुत बिजी थी, इस वजह से मैं आपको कॉल नहीं कर पाई। तो इल्सुन की माँ कहती है, तीन साल हो गए ना हम दोनों एक दूसरे से नहीं मिले हैं, लेकिन अब मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ और तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ। तो इल्सुन कहती है, आप कब तक यहाँ रहने वाली हैं? तो इल्सुन की माँ कहती है, तुम क्या चाहती हो मैं कल ही चली जाऊँ? तो इल्सुन कहती है, नहीं, आप जब तक रहना चाहती हैं आप यहाँ रह सकती हैं। तो इल्सुन की माँ कहती है, वो लड़का बहुत ही अच्छा था और वो तुम्हारी बहुत ही केयर करता है, क्या तुम दोनों के बीच कुछ चल रहा है? तो इल्सुन कहती है, हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं चल रहा, इसलिए आप बेकार की बातें मत सोचिए। और इल्सुन फिलिप के बारे में सोच सोच कर ही सो जाती है। एक्चुअली ये औरत इल्सुन की सगी माँ होती है। उनकी माँ ने दूसरी शादी कर ली होती है, जिस वजह से वो इल्सुन के पास नहीं रह पाती। और इल्सुन की दूसरी माँ कौन है वो आपको आगे पता चलेगा। अगले दिन डायरेक्टर इल्सुन और यून योंग को मिलने के लिए बुलाते हैं और कहते हैं, तुम दोनों आगे क्या करना चाहती हो? क्या तुम दोनों इसी तरह लड़ना चाहती हो? क्यों ना तुम दोनों कॉम्प्रोमाइज कर लो, एक राइटर बन जाओ और दूसरी को राइटर। तो यूनियन कहती है, आप कहना चाहते हैं कि मैं इसके अंडर काम करूं? बिल्कुल भी नहीं, ये ड्रामा मेरा है और इसे मैं किसी भी कीमत पर साबित कर रहूंगी। तो इल्सुन कहती है, ये ड्रामा मेरा है और इसे मैं साबित करके रहूंगी। तुमने पूरी दुनिया को बताया कि तुम डोंगचुल से मिली तब तुम्हें ये ड्रामा लिखने का आइडिया आया, लेकिन तुम डोंगचुल से तीन महीने पहले मिली थी, लेकिन उससे पहले ही मैंने ये ड्रामा लिख लिया था और मैं ये साबित कर सकती हूँ कि ये ड्रामा मेरा है, इसलिए पीछे हट जाओ। तो यूनियन कहती है, तुम्हें जो करना है कर लो, अगर तुम पीछे नहीं हटी तो मैं कोर्ट तक जाऊंगी। तो लिसेंग कहता है, इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है, अगर तुम इसे कोर्ट तक लेकर जाओगी तो इसमें लंबा टाइम लग जाएगा, तो फिल्म का क्या होगा? तो यूनियन कहती है, तो तुम इसे समझाओ ना कि ये पीछे हट जाए और मुझे ये ड्रामा दे दे। इसलिए अब तुम लोगों पर है कि तुम लोग क्या करना चाहते हो, कि कोर्ट जाना चाहते हो कि ये ड्रामा मुझे देना चाहते हो। और ये कहकर यून योंग वहाँ से चली जाती है। आगे ली सेंग यून योंग को घर छोड़ता है और कहता है, तुम टेंशन मत लो, कोई ना कोई रास्ता हम जरूर निकाल लेंगे इन सबसे बाहर निकलने का। आगे ली सेंग की मुलाकात इलसुन की माँ से होती है। तो इलसुन की माँ ली सेंग को देखकर उसे पहचानने की कोशिश करती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि उसने ली सेंग को कहीं ना कहीं जरूर देखा है और वो उसे पहचानने की कोशिश करती है, पर वो नहीं पहचान पाती। और ली सेंग भी ऐसा ही प्रिटेंड करता है जैसे कि वो उन्हें नहीं जानता। आगे ली सेंग अपने घर में पानी पी रहा होता है तो उसे टाइपराइटर की आवाज़ सुनाई देती है। तो ली सेंग को लगता है कि इलसुन वापस आ गई है काम पर, तो वो पानी पीकर अपने रूम में जाने लगता है कि तभी वो इलसुल को अपने सामने देखता है और कहता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो इलसुल कहती है, मैं तो अभी आई हूँ। तो फिलिप कहता है, अगर तुम यहाँ पर हो तो रूम में कौन है और कौन टाइपराइटर चला रहा है?
तो इलसुन ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, शायद यंगमान चला रहा होगा। कि तभी वहाँ पर यंगमान भी आ जाता है। तो वो तीनों ये देखकर शॉक्ड हो जाते हैं और वो तीनों डरते डरते उस रूम में जाते हैं। तो उस रूम से वही वाइट ड्रेस वाली लड़की निकलती है और वहाँ से जल्दी में भागने लगती है। तो इलसुल डिसाइड कर लेती है कि आज वो पता लगा कर रहेगी कि आखिरकार ये लड़की कौन है और इलसुल अपने जूते से उसे मारने ही लगती है। तो जूता उल्टा पीछे जाने लगता है कि तभी वहाँ पर फिलिप आ जाता है और उस जूते को कसकर मारता है जो सीधा उस वाइट ड्रेस वाली लड़की के सर पर लगता है और वो नीचे गिर जाती है। और फाइनली वो लोग उस लड़की को पकड़ लेते हैं। आगे वो लोग उस लड़की से पूछताछ करते हैं और कहते हैं, तुम्हें ये काम करने को किसने कहा? तो वो लड़की बताती है कि उसे किसी ने पैसे दिए थे ये काम करने के। तो वो लोग पूछते हैं, तुम्हें ये काम करने के किसने पैसे दिए? तो वो लड़की कहती है, मुझे नहीं पता, मेरी बस उनसे कॉल पर बात होती है, वो भी हमेशा वो अलग अलग नंबर से बात करते हैं और उन लोगों ने मुझे पैसे भी मैसेंजर द्वारा ही भेजे थे। तो वो लोग उस लड़की से पूछते हैं, तुम ये काम कब से कर रही हो? तो वो लड़की कहती है, मैं बस कल से ही ये काम कर रही हूँ और इसके अलावा मुझे इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता, प्लीज़ मुझे जाने दो। तो वो लोग उस लड़की को जाने देते हैं। इधर यूना यूनियोंग के पास जाती है और उसे कहती है, तुमने ये फिलिप के बारे में क्या बकवास की है? तुम्हें पता है इससे फिलिप के मेज को कितनी चोट पहुंचेगी? तो यूनियोंग कहती है, तुम टेंशन मत लो, इससे कुछ भी नहीं होगा। अगर तुम मुझसे हाथ मिला लो तो मैं तुम्हें वो दूंगी जो तुम चाहती हो। वैसे भी हम दोनों एक दूसरे का ऐसा राज जानते हैं, अगर वो सामने आ गया तो हम दोनों को ही प्रॉब्लम होगी। तो यूना कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब? तो यूनियोंग कहती है, मुझे पता है कि तुम फिलिप को पसंद करती हो, अगर तुम मुझसे हाथ मिला लोगी तो मैं तुम्हें फिलिप को पाने में तुम्हारी हेल्प करूंगी। तो यूना ये बात सुनकर खुश हो जाती है और वो यूनियोंग से हाथ मिला लेती है। आगे फिलिप इलसुन को बहुत मिस करता है क्योंकि इलसुन अपने माँ के साथ बिजी होती है, उनके साथ शॉपिंग जाने में और सैलून जाने में। और फिलिप यंगमान से बार बार जाकर पूछता है, क्या इलसुन काम पर आई? तो यंगमान ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और कहता है, मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि इलसुन अपनी माँ के साथ बिजी है, वो आज थोड़ा लेट आएगी, तुम्हारे बार बार पूछने से वो जल्दी नहीं आ जाएगी। इधर इलसुन अपनी माँ के साथ शॉपिंग जाती है और सैलून भी जाती है। तो सैलून वाली इलसुन से पूछती है, आप कैसा हेयर कट करवाना चाहती हैं? तो इलसुन को याद आता है कि फिलिप ने उससे कहा था कि उसकी फोरहेड बहुत ही सुंदर है, अगर वो फोरहेड से अपना बाल हटा लेगी तो वो ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो इलसुन सैलून वाली को कहती है, आप मेरा फोरहेड से बाल कट कर दीजिए। तो सैलून वाली कहती है, लेकिन आपका दाग दिखेगा। तो इलसुल कहती है, कोई बात नहीं, आप कट कर दीजिए। आगे फिलिप की नज़र उसी सेब के पेड़ पर पड़ती है तो वो यंगमान से पूछता है, ये पेड़ इतना खिला हुआ कैसे है? तो यंगमान कहता है, ये सब इलसुल की वजह से है, इलसुल ने इस पेड़ पर बहुत मेहनत की है, उसने इस पेड़ के नीचे खाद डाला और यहाँ पर वो रोज पानी देती है, जिस वजह से ये पेड़ फिर से फूल रहा है। तो फिलिप ये सुनकर खुश हो जाता है और यंगमान को कहता है, मुझे कैंपिंग करने का मन है, चलो यहाँ पर हम लोग कैंपिंग करते हैं। आगे वो दोनों कैंपिंग करते हैं तो यंगमान को फिलिप के साथ बहुत बोरिंग फील होता है और वो कहता है, हम लोग यहाँ पर कब तक रहेंगे, हमें घर जाना चाहिए, यहाँ पर बहुत बदबू आ रही है। तो फिलिप कहता है, सच में? लेकिन मुझे यहाँ पर बदबू नहीं आ रही, मुझे यहाँ पर इल्सुल के होने का एहसास हो रहा है। तो यंगमान को समझ में नहीं आता आखिरकार फिलिप बड़बड़ा क्या रहा है कि तभी फिलिप को इल्सुल का कॉल आता है। तो वो यंगमान को उसी टेंट में बंद करके इल्सुल से बात करने के लिए चला जाता है। तो फिलिप इल्सुल से पूछता है, तुम्हारा आज का दिन कैसा गया? तो इल्सुल फिलिप को अपने पूरे दिन के बारे में बताती है कि उसने क्या क्या किया, क्या खरीदा, क्या खाया। तो फिलिप इल्सुल से बात करके बहुत खुश होता है। तो फिलिप इल्सुल से पूछता है, तुम घर वापस कब आओगी? तो इल्सुल कहती है, तुम पीछे मुड़ो, मैं तुम्हें दिख जाऊंगी। तो फिलिप जैसे ही पीछे मुड़ता है तो वो इल्सुल को देखकर बहुत खुश होता है और वो इल्सुल को देखता ही रह जाता है क्योंकि इल्सुल बहुत ही सुंदर लग रही होती है। आगे फिलिप इल्सुल के लिए मोमो बनाता है और उसे खाने के लिए देता है। तो इल्सुल जैसे उसे खाती है तो उसका मुंह जल जाता है। तो फिलिप कहता है, तुम ऐसे क्यों खा रही हो, लाओ इसे मैं ठंडा कर देता हूँ। तो फिलिप जैसे ही मोमोज को ठंडा करने लगता है तो इल्सुल कहती है, जैसे तुम मोमोज ठंडा कर रहे हो ना, इसी तरह मेरी माँ भी किया करती थी। तो फिलिप कहता है, तुम्हारी कौन सी माँ, जो अभी जिंदा है या जो मर गई? तो इल्सुल कुछ भी नहीं कहती। तो फिलिप कहता है, अगर तुम इस बारे में बात नहीं करना चाहती तो कोई बात नहीं, मैं तुमसे नहीं पूछूंगा। तो इल्सुल कहती है, नहीं, मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहती हूँ। जब मेरे पापा की मौत हो गई थी तब मैं अकेली हो गई थी, तब मुझे उस माँ ने पाला, मेरा ख्याल रखा, मुझे टाइम पर खिलाया और मेरे साथ अच्छा टाइम भी स्पेंड किया। लेकिन आठ साल पहले जब उस अपार्टमेंट में आग लगी थी, उस दिन मेरी माँ मेरे लिए खाना लेकर आई थी। जब मुझे पता चला कि मेरी माँ भी उस अपार्टमेंट में फंसी हुई है तो मैं अपनी माँ को बचाने के लिए उस अपार्टमेंट में गई थी। लेकिन उसके बाद उस आग में हम लोगों का क्या हुआ मुझे कुछ भी याद नहीं, क्योंकि मैं तीन महीने के लिए कोमा में चली गई थी। और जब मुझे तीन महीने बाद होश आया तो मुझे पता चला कि मेरी माँ उस आग में जल के मर गई और मेरी सबसे अच्छी दोस्त यून योंग ने मेरा स्क्रिप्ट चोरी कर लिया और उसे अपने नाम पर पब्लिश कर दिया। और ये कहते कहते इल्सुल रोने लगती है तो फिलिप उसके आंसू पोंछता है और फिलिप फाइनली इल्सुल को किस कर लेता है। वेल, आपको यहाँ पर इनका रोमांटिक सीन भी देखने को मिलेगा। इधर दो वर्कर्स एक शीशे के बारे में बात कर रहे होते हैं और कहते हैं, ये आठ साल पुराना शीशा है, तुम्हें पता है जब उस अपार्टमेंट में आग लगी थी तब ये इकलौता शीशा था जो बच गया और इसमें जरा सी भी खरोच नहीं आई थी। लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि इस शीशे में भूत है और तुम्हें पता है यहाँ के वॉचमैन ने भी भूत देखा है। तो वो दोनों बंदे उस शीशे को बाहर निकाल कर रख देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं कि तभी वो शीशा अपने आप पूरी तरह टूट जाता है और उससे एक आत्मा निकलती है और वो आत्मा किसी और की नहीं बल्कि रायोन की होती है। और इस बार रायोन सच में फिलिप के लिए ही आई हुई होती है क्योंकि फिलिप को इल्सुल से प्यार हो गया होता है। जैसा कि इल्सुल के स्क्रिप्ट में लिखा हुआ था कि रायोन फिलिप का पीछा इसलिए नहीं छोड़ेगी क्योंकि वो फिलिप से बहुत प्यार करती है और वो फिलिप के पास किसी भी लड़की को आने नहीं देगी और वो फिलिप को किसी और का होने भी नहीं देगी। और जैसे ही रायोन को पता चला कि फिलिप किसी और से प्यार करने लगा है तो वो फाइनली उन दोनों को अलग करने के लिए उत्पन्न हो गई। और यहीं पर एपिसोड नाइन खत्म होता है। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।